खंबा घनी Mharo Rajasthan पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो सारे एमआरपीएन्स? I hope आप सब बहुत अच्छे हो होंगे, है ना। और आज काफ़ी गैप के बाद हम लोग मिल रहे हैं, तो आज से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपनी RAS Exam की प्रिपरेशन, ठीक है। Uh, सबसे पहले हम एक बेसिक आइडिया लेंगे जो हमारा अभी रिसेंट कॉलेज लेक्चरर एग्जाम का पेपर हुआ है, उसका एनालिसिस करेंगे डिटेल्ड, और उसके एनालिसिस से हम RAS Exam के लिए क्या सीख सकते हैं, क्योंकि कॉलेज लेक्चरर का जो बाईस ट्वेंटी सेकेंड सितंबर को जो एग्ज़ाम हुआ है वो काफ़ी हद तक RAS PRELIMS के पैटर्न पर ही उस पेपर को जो है सेट किया गया है, वो देखेंगे। जो नए लर्नर्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं, अभी तक मुझे नहीं जानते हैं, तो मेरा नाम Dr Taruna Sharma है, अनअकैडमी प्लस पे एजुकेटर इन चीफ हूँ। लेकिन आप सबके लिए स्टडी सिंप्लीफायर फॉर सक्सेस, आपकी सक्सेस को जितना सिंपल बनाया जा सकता है वो हम करेंगे। इससे पहले हमने कॉलेज लेक्चरर एग्जाम की तैयारी करी, अब हमारा नेक्स्ट मिशन RAS है, ठीक है। आप सबको लग रहा होगा कि इतने कम दिन बचे हैं तो क्या तैयारी पॉसिबल है? तैयारी हर वक्त, हर पल, हर मोमेंट पॉसिबल होती है, ठीक है। तो कोई भी ये ना सोचे कि अभी तैयारी नहीं की जा सकती है, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप सिंसियर एफर्ट्स डाल के थोड़ा सा स्मार्ट स्ट्रेटजी से तैयारी करें तो तैयारी की जा सकती है। इसके अलावा आपको मेरी और लाइव क्लासेस कहाँ पे मिलेंगी? RAS के लिए आपको एक जो है कोर्स चाहिए होगा, तो प्लस कोर्स पे मैं क्लासेस ले रही हूँ। राजस्थान इकोनॉमिक सर्वे मैंने करवाया है, प्लस क्लासेस में आप जुड़ सकते हैं, जो कि पेड क्लासेस होती हैं। ट्वेंटी सेकेंड सितंबर से राजस्थान आर्ट एंड कल्चर का कोर्स चल रहा है, उसकी क्लासेस मैं ले रही हूँ। और नाइन्थ अक्टूबर से, नौ अक्टूबर से मैं करंट अफेयर्स कराऊंगी RAS PRELIMS के लिए, जिसमें आपको राजस्थान, इंडिया एंड वर्ल्ड तीनों करंट अफेयर्स आपको कराए जाएंगे। इसके लिए आप जो है हमारे प्लस प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं। ऊपर टेन परसेंट discount के लिए M R P ten code use करना ना भूलिएगा, और उस कोड का लिंक जो है मैं डायरेक्ट आपको कमेंट सेक्शन में भी पिन करती हूँ, चैट के अंदर भी पिन करती हूँ। डायरेक्ट उस लिंक पे क्लिक करके आप प्लान चूज करके जा सकते हैं। उससे बेनिफिट ये होगा आपको M R P ten code अलग से लगाने की जरूरत नहीं है। जो मैं ये सारे कोर्सेज की बात कर रही हूँ, ये हमारा expedition fifty days RAS prelims crash course है, उसका पार्ट है। इसमें बाकी सारे एजुकेटर्स के कोर्सेज भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये कोड है, यहाँ पर आप देख सकते हैं M R P ten code. और जो स्टूडेंट्स अभी RAS 2022 नेक्स्ट आने वाले एग्जाम्स को टारगेट कर रहे हैं, तो वो एक साल या दो साल का सब्सक्रिप्शन लें। क्यों? क्योंकि उनके लिए एक साल के सब्सक्रिप्शन पे तीन महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री मिल रहा है, दो साल के सब्सक्रिप्शन पे चार महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री, और साथ में M R P ten code लगाने पे आपको अलग से जो है टेन परसेंट discount मिलेगा। M R P ten code Unacademy की किसी भी कैटेगरी के एग्जाम्स के लिए आप लोग यूज कर सकते हैं, चाहे आप एस एस सी, यूपीएससी, किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ठीक है। ये टेस्टिमोनियल है हमारे RAS, जो हमारे स्टूडेंट थे, मेरे ही प्लस स्टूडेंट थे, उनका जो है एग्जाम क्लियर हुआ था, तो उन्होंने अपना फीडबैक शेयर किया। आप इसको पढ़ सकते हैं आराम से, इसको मैं टेलीग्राम पे भी शेयर कर दूंगी।
इसके साथ साथ प्लस ज्वाइन करने का एक्स्ट्रा एडेड बेनिफिट आपको क्या होता है, इसमें अगर आप कांस्टेबल एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर एग्जाम भी देना चाहते हो, तो सबके लिए एक ही सब्सक्रिप्शन है, कोई अलग अलग सब्सक्रिप्शन आपको नहीं लेना है। पुलिस कांस्टेबल के लिए भी करंट अफेयर्स मैं पढ़ाने वाली हूँ नौ अक्टूबर से चौबीस अक्टूबर तक। RAS PRELIMS के बैच के लिए भी करंट अफेयर्स मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ। यहाँ पे दूसरे एजुकेटर्स की लिस्ट है जो आपको बाकी सारे सब्जेक्ट्स जो हैं पढ़ाएंगे, ठीक है। विजय बैच जो है वो आरएस प्री कम मेंस का बैच है, ठीक है। तो यहाँ पे सारे एजुकेटर्स आपको दूसरे सब्जेक्ट्स पढ़ाने वाले हैं। और विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर का आप देख सकते हो सेवेंथ अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है बैच, ठीक है। तो मेरा रोल मैंने बता दिया, नौ से चौबीस अक्टूबर तक करंट अफेयर्स पढ़ाऊंगी मैं इन सारे कोर्सेज के अंदर, और उसके साथ साथ जो नेक्स्ट सब्जेक्ट्स आएंगे वो प्लान करके मैं आपको अपडेट देती रहूंगी, ठीक है। Thank you so much अपना इतना टाइम देने के लिए। सारे एग्जाम्स के प्रिपरेशन के लिए एक ही सब्सक्रिप्शन आपको यूज़ करना है। साइंस का बैच मैं यूट्यूब पे ही स्टार्ट करूंगी आप सबके लिए, RAS PRELIMS के लिए। इसके साथ साथ अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पर आप फ्री लाइव क्लास ले सकते हैं RAS PRELIMS के लिए। टेस्ट सीरीज चलती है सुबह आठ बजे। अभी यहाँ पे राजस्थान आर्ट एंड कल्चर की टेस्ट सीरीज चल रही है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, टेलीग्राम पे मिलेगा, तो आप लोग वहां से डायरेक्ट एनरोल कर सकते हैं। क्लास के अंदर फ्री है। अनलॉक कोड मांगे तो MRP ten code लगा दीजिएगा, आपकी टेस्ट में फ्री एंट्री हो जाएगी, ठीक है। मास्टर स्ट्रोक टेस्ट सीरीज मैंने इसका नाम रखा है। जब आप प्लस को ज्वाइन करते हो टेस्ट सीरीज आपको फ्री मिलती है, आप सारे टेस्ट जो है फ्री में बिल्कुल दे सकते हैं, तो उसके लिए अलग से कोई भी पेमेंट आपको नहीं करना है, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप जो है आ, इसकी हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं। अरे एक सेकेंड, जस्ट अ सेकेंड। हम्म जो हमारा कॉलेज लेक्चरर का एग्ज़ाम आया है उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स जो आपको आपके RAS वाले एग्ज़ाम में हेल्प करने वाले हैं वो मैं बता देती हूँ। पेपर का पैटर्न क्या रहता है। सपोज आपके 150 क्वेश्चंस आने वाले हैं, है ना, 150 क्वेश्चंस हमारे आएंगे RAS PRELIMS में, ठीक है। तो सबसे पहली बात जो है, इसमें आपको टाइम की तो कोई भी टेंशन नहीं लेनी है। 150 क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए 180 मिनट मिलते हैं, यानी कि एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट से ज़्यादा समय आपको मिल रहा है, ठीक है। तो आपको कुछ पॉइंटर्स जो ध्यान रखने हैं पेपर में, 150 क्वेश्चंस में से 15 टू 20 परसेंट क्वेश्चन, 15 से 20 प्रतिशत जो क्वेश्चंस का रेशियो है वो ऐसा रहता है जो कि मोस्ट डिफिकल्ट होते हैं, क्योंकि आप देखें ये एमसीक्यूज का एग्जाम है, ये एग्जाम RAS PRELIMS का एग्जाम आरपीएससी लेती है आपको एलिमिनेट करने के लिए, नॉट टू सेलेक्ट. सेलेक्ट करने के लिए ये एग्जाम नहीं होता, ये एग्जाम होता है RAS मेंस के लिए, जो भी इनएलिजिबल कैंडिडेट्स हैं उनको बाहर करने के लिए, ठीक है। सिंपल सा लॉजिक है इसके अंदर। तो आपको ये जरूर पेपर में पता होना चाहिए 150 क्वेश्चंस में से हमें कौन से क्वेश्चन करने हैं अटेम्प्ट और कौन से क्वेश्चन नहीं अटेम्प्ट करने, ये पता होना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत जरूरी है। तो 15 से 20 परसेंट जो क्वेश्चंस आएंगे वो आपको मोस्ट डिफिकल्ट कैटेगरी में मिलने वाले हैं, ठीक है।
मोस्ट डिफिकल्ट कैटेगरी में, जिनका कुछ अता पता ही नहीं है ये क्वेश्चन कहाँ से दे दिया, तो ऐसे क्वेश्चंस को रेड पेन से क्रॉस कर देना, ये क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करने, ठीक है। अब फिर कौन से क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। आपको अब इन 150 क्वेश्चंस में से जरूर से भी जरूर रेशियो रहेगा 30 से 35% क्वेश्चंस जो कि बिल्कुल इजी मिलेंगे, इजी, वेरी इजी या इजी वाली कैटेगरी में हम इनको डाल सकते हैं, जिनका आपको देखते ही आंसर पता होगा। जैसे यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट राजस्थान की कौन सी सिटी को डिक्लेयर किया गया है, तो जयपुर को किया गया है। तो ये इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे जो कि बहुत सिंपल क्वेश्चन हो, इसमें हमें कोई गलती नहीं करके आनी, मार्किंग मिस्टेक भी नहीं कि सी आंसर था और मार्क हम डी करके आ गए, तो वो एरर बिल्कुल नहीं करना, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस जो हैं जो बिल्कुल भी हमें छोड़ने नहीं है, 100% इनको अटेम्प्ट करना है। और पहली ही बार में सबसे पहले हम सबसे आसान क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करते हैं, ठीक है। कुछ स्टूडेंट्स मुझसे पूछते हैं कि गोले हम लास्ट में भर दें क्या, जो आपको सर्कल फिल करने होते हैं, तो आंसर is no, last में फिल नहीं करने। एक क्वेश्चन भी आगे पीछे हुआ तो आपकी पूरी सीक्वेंस खराब हो जाएगी, इस चीज को सोचे, ठीक है। तो आपको जो जो आसान क्वेश्चन आते जा रहे हैं साथ साथ आपको सर्कल फिल करने हैं, ठीक है। उसके बाद तीसरा जो है 30 टू 35% क्वेश्चंस आपको ऐसे मिलेंगे जिसमें आपको दो दो ऑप्शंस में डाउट होगा, ठीक है, जिसमें आपको दो दो ऑप्शंस में डाउट होगा। तो इसका पैटर्न यही देखा गया है, जो आंसर आपके माइंड में पहले आता है, ठीक है, वो 90% सही होता है, ठीक है। ये देखा गया है, ऑब्जर्व किया गया है, जब भी दो ऑप्शंस में कॉन्फ्लिक्ट होता है, जो आंसर पहले आपके माइंड में हिट करता है, आपका माइंड आपको बार बार आंसर दे रहा होता है, तो वो सही होता है, उस पर आपको क्लिक करना है। दो दो ऑप्शंस वाले क्वेश्चंस हमें डेफिनेटली अटेम्प्ट करके आने हैं, क्योंकि अगर नेगेटिव कट कटा के भी देखोगे तो इसमें अल्टीमेटली पॉजिटिव हमें गेन होता है, ठीक है। अब डिस्क्लेमर साथ में, सबकी अपनी स्ट्रेटेजी होती है, जो मुझे बेस्ट स्ट्रेटेजी लगी, जो मेरा आज तक जितने भी एग्जाम्स मैंने बच्चों को पढ़ाया है, ठीक है, RAS mains 2018, ACF exam, college lecturer exam और RAS PRELIMS 2018, उसके बाद ये मेरा RAS Exam जो मैं पढ़ा रही हूँ, फिफ्थ एग्जाम की प्रिपरेशन मैं करा रही हूँ, तो उसके बेसिस पे आपको मैं अपडेट दे रही हूँ, ठीक है। तो जो दो दो ऑप्शंस आते हैं उसमें हमें क्वेश्चंस करके आने होते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो है, अच्छा यहीं पे लिखना पड़ेगा मुझे स्लाइड। नेक्स्ट टाइप ऑफ जो क्वेश्चन होते हैं वो होते हैं जिसमें आप सिर्फ एक ही ऑप्शन को एलिमिनेट कर पा रहे हो, ठीक है, सिर्फ एक ही ऑप्शन को आप लोग एलिमिनेट कर पा रहे हो, तो तीन तीन ऑप्शंस में मतलब आपको डाउट हो रहा है। तो ऐसे में दो तरह के एस्पिरेंट्स होते हैं जो रिस्क लेंगे इन तीन तीन वाले ऑप्शंस में या रिस्क नहीं लेंगे। ये जब आप क्वेश्चन पेपर्स अपने प्रैक्टिस करने लग जाओगे ना तो आपको उससे आइडिया हो जाएगा। रुकिए मैं बताती हूँ, हाँ वो कैसे आपको करना है। देखिए एमसीक्यू सॉल्व करने में दो कैटेगरी के स्टूडेंट्स होते हैं, फर्स्ट कैटेगरी और सेकंड कैटेगरी। तो आपको उसमें सेलेक्ट करना है कि आप कौन सी कैटेगरी में फॉल करते हो। फर्स्ट कैटेगरी में आते हैं कुछ स्टूडेंट्स जो लेस क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते हैं, ठीक है, उनके नेगेटिव भी लेस होते हैं, वो सेफ खेलते हैं।
ठीक है, तो वो इन क्वेश्चंस को नहीं करके आएंगे। ये सेफ कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स होते हैं एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए। दूसरी कैटेगरी में होते हैं जिनका उनको एक हैबिट होती है कि हम क्वेश्चन करके आएंगे, रिस्क टेकर्स, जो कि आपका रिस्क लेने वाले होंगे, वो क्वेश्चंस भी ज्यादा अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है, वो ये तीन तीन वाले क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर, कर आते हैं और वो जो है नेगेटिव भी ज्यादा करेंगे, ठीक है। तो लेकिन जब दोनों के आउटकम की बारी आएगी तो इन दोनों के मार्क्स बराबर ही मिलते हैं। तो आपको ये खुद फाइंड आउट करना है, जब आप दो तीन क्वेश्चन पेपर दे दोगे, फुल मॉक टेस्ट जब आप दे दोगे जो कि अनअकैडमी पे अवेलेबल है, तो आपको पता चल जाएगा कि आप कौन सी कैटेगरी में फॉल करते हो, सेफ वाली कैटेगरी में या फिर रिस्क टेकर वाली कैटेगरी में, ठीक है। तो जो सेफ वाले होते हैं वो थ्री थ्री वाले ऑप्शन वालों को छोड़ आते हैं, रिस्क टेकर्स जो होते हैं वो कर आते हैं। अगर सेफ कैटेगरी वाले भी उसमें खेलना चाहते हैं तो कई बार स्टूडेंट्स ऐसा करते हैं, देखा गया है ये, ठीक है, जिसको सूट करे वो ही करिएगा, कि वो सब में या तो ए ए ऑप्शन फिल करके आते हैं या बी बी ऑप्शन फिल करके आते हैं या सी सी ऑप्शन फिल करके आते हैं, ठीक है। तो क्या होता है इसमें उनके कुछ क्वेश्चन ठीक हो जाते हैं तो नेगेटिव जो है ओवरकम हो जाता है, कुछ मार्क्स जो है उनको पॉजिटिव में मिल जाते हैं। लेकिन ये आप कब प्रैक्टिस करोगे, जब आप तीन चार क्वेश्चन पेपर्स अटेम्प्ट कर लोगे, आपको आइडिया होगा, आपको फाइंड आउट करना है खुद को कि आपको पेपर कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो ये जो जनरल क्राइटेरिया रहा है वो मैंने आपको बताया है। अब हम कॉलेज लेक्चरर एग्जाम के पेपर में देखते हैं कि कौन सा क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का था, कौन सा क्वेश्चन नहीं अटेम्प्ट करने का था, छोड़ के आने था। बच्चे यहाँ पे गलती ये करते हैं, वो क्वेश्चन छोड़ना जब चाहते हैं तो जान अटक जाती है। अगर क्वेश्चन नहीं आ रहा तो क्यों अटेम्प्ट करना है, क्यों आपको रिस्क लेना है। तो ये बात मुझे लगता है कि पता होनी चाहिए, जो मुझे लगता है तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया, ठीक है। अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रहे हैं, इस तरह के RAS स्ट्रेटजीज वीडियोस मैं और भी बहुत सारे लेकर आऊंगी, जिस तरह से हमने कॉलेज लेक्चरर में किया था। कॉलेज लेक्चरर एग्जाम मेरे लिए एक बहुत अच्छी, बहुत ऑसम जर्नी रही थी, ठीक है। स्टूडेंट्स ने बहुत अंडरस्टैंड भी किया था, कभी मैं वीडियो नहीं भी ला पा रही हूँ, लेकर आ रही हूँ तो उसको बहुत अच्छे तरीके से फॉलो किया, बहुत अच्छी। मैं चाहती हूँ ये ट्वेंटी डेज की मेरी जो RAS जर्नी हो आप लोगों के साथ वो बहुत अच्छी हो और आप सब लोगों को एग्जाम में इसके बेस्ट रिजल्ट्स भी मिले, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन जो है, अब इसमें पेपर में हुआ क्या है, स्टूडेंट्स ने जो परसेप्शन बनाया है कि पेपर बहुत डिफिकल्ट था, डिफिकल्ट था, लेकिन हमारे जो स्टूडेंट्स पेपर करके आए हैं उन वो अच्छा स्कोर कर रहे हैं, 25 टू 30 स्कोर कर रहे हैं, कुछ 20 स्कोर कर रहे हैं, in spite of being tough paper, tough paper होने के बावजूद भी, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन है मुख्यमंत्री युवा संबल योजना जो कि 1 फरवरी 2019 को स्टार्ट हुई राजस्थान में, ये किस चीज से रिलेटेड है? तो किसी भी योजना को लेकर RAS Exam हो या फिर आपका वीडियो का जो एग्जाम आने वाला है उसमें ये सबसे सिंपलेस्ट क्वेश्चन की श्रेणी में आता है।
की योजना सिर्फ ये पूछा है किस चीज के बारे में है, कोई डिटेल नहीं पूछी। तो ये क्वेश्चन इजी क्वेश्चन की कैटेगरी में आएगा। जो भी स्कीम्स पढ़ के गए होंगे, जो भी करंट अफेयर्स पढ़ के गए होंगे, जो भी इकोनॉमिक सर्वे पढ़ के गए होंगे, उसको इनका उनको इसका आंसर आता होगा। तो ये रिलेटेड है अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस से। किस चीज से रिलेटेड है इसका आंसर तो मुझे लग रहा है आंसर की सब देख चुके हैं हम। RAS और आने वाले वीडियो वाले एग्जाम के लिए क्या सीख सकते हो आप इस क्वेश्चन पेपर से, वो आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट कैसे करना है, ठीक है, तो वो मैं आपको बताना चाह रही हूँ। तो ये बहुत सिंपलेस्ट क्वेश्चन है, या तो आपको आता होगा या तो नहीं आता होगा, तो ये सॉल्व करके आना था क्वेश्चन अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस। इस पेपर की जो मेन की रही है वो है इकोनॉमिक सर्वे, बहुत सारे क्वेश्चन आए 33 के राउंड, और करंट अफेयर्स। इकोनॉमिक सर्वे और करंट अफेयर्स। जो बच्चे पॉलिटी के कुछ क्वेश्चंस को लेकर हैरान परेशान होकर बैठ गए, पूरा पेपर मुश्किल है, पूरा पेपर मुश्किल है, नहीं, इसमें स्मार्टली खेलना था। जो क्वेश्चंस आते थे उनको अटेम्प्ट करना था। जो मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन जो 15-20% की श्रेणी में आते हैं वो आपको छोड़ के आने थे। तो कुछ बच्चे वहां पर जो है नहीं अच्छे से आ, मतलब कर पाए। तो वो चीजें मैं चाहती हूँ RAS वाले एस्पिरेंट्स, वीडियो वाले एस्पिरेंट्स वो मिस्टेक ना करें, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हो गया, युवा संबल योजना युवाओं को सबल करने के से रिलेटेड है, तो उनको बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस। तो इजी क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को हम कौन सी कैटेगरी में डालेंगे? इजी वाले, ये जो 30-35 क्वेश्चन आसान वाले क्वेश्चन है उस कैटेगरी में ये क्वेश्चन आएगा। दूसरा क्वेश्चन है स्टेट लेवल कैंपेन संवाद प्रोग्राम किस चीज से रिलेटेड है, ठीक है। संवाद प्रोग्राम की जो मीटिंग होगी उसमें कौन-कौन बैठेंगे, ये क्वेश्चन है। हेड्स ऑफ हॉस्पिटल्स और सारे health officers, heads of schools और एजुकेशन ऑफिसर्स, जिला प्रमुख of all districts, DIG of all districts, कौन-कौन इसमें बैठने वाले हैं। तो ये जरूर करंट के अंदर न्यूज में कहीं ना कहीं रहा होगा। जो ज्यादा परसेप्शन इसके आंसर का बताया जा रहा है वो यही है, बहुत ज्यादा श्योरिटी नहीं आई अभी इस पे, लेकिन हाँ मोस्टली यही है कि हॉस्पिटल्स के हेड्स और हेल्थ ऑफिसर, अस्पतालों के प्रमुख और सभी स्वास्थ्य अधिकारी जो है राज्य स्तर पर जो संवाद प्रोग्राम चलाया है वो इससे रिलेटेड है, ठीक है। तो इसका आंसर के 90% चांसेस है कि ए आंसर इसका होगा। तो ये क्वेश्चन कौन सी कैटेगरी में आएगा? करंट में न्यूज में रहा होगा, आपने पढ़ा होगा तो करके आना है संवाद प्रोग्राम, अगर नहीं पढ़ा तो आप इसको स्किप करके आओगे। क्वेश्चन तो ईजी है क्योंकि सिंपल यही पूछा है किसकी मीटिंग हो रही है, लेकिन फैक्ट ये है कि आता है या नहीं आता है, पढ़ा है या नहीं पढ़ा। अगर नहीं पढ़ा तो स्किप करो, ठीक है, रिस्क नहीं लेना। रिस्क लेना होता है आपको एमसीक्यू सॉल्व करते हुए आपकी प्री एग्जिस्टिंग नॉलेज, आपकी कॉमन सेंस के बेस पे आंसर्स निकल रहे हैं तो लॉजिकल, वहां पे इमोशनल गेम नहीं खेलना है जब आप एमसीक्यू सॉल्व कर रहे हो, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मुख्यमंत्री एकल नारी सम्मान पेंशन योजना किस चीज से रिलेटेड है? डायरेक्ट डायरेक्ट ये क्वेश्चन जो है हमारा चैप्टर नाइन्थ है, मुझे जो लगता है इकोनॉमिक सर्वे का 2020-21 वाला, उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ है। तो ये तो स्कीम के बारे में वही, ये भी योजना का सबसे आसान क्वेश्चन की श्रेणी में है। स्कीम के बारे में, स्कीम किस चीज के बारे में है, अगर ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं इट मीन्स वो सिंपलेस्ट क्वेश्चन है। तो यही पूछ रहे हैं कि मुख्यमंत्री एकल नारी सम्मान पेंशन योजना किस चीज से रिलेटेड है, कौन सी महिलाओं को इसमें पेंशन दी जाती है। तो बीपीएल महिलाओं को, एससी एसटी वुमेन को, विडो, डाइवोर्स, अबंडेंट या फिर सारी वुमेन जो कि 80 साल से बड़ी उम्र की हैं। ठीक है, तो 80 साल से बड़ी उम्र की आपको लग सकता है कि ये कुछ ज्यादा ही मतलब एक्सेप्शनल जा रहा है, तो अगर आप लोग कॉमन सेंस यूज करें तो इस क्वेश्चन को, ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं। और इसका जो आंसर है विडो, डाइवोर्स और अबेंडेंट, यानी विधवा, तलाकशुदा और प्रति परित्यक्तता महिलाओं को जो है इसके अंदर पेंशन दी जाएगी। तो ये इजी क्वेश्चन था, अगर आप पढ़ के गए हो तो इसको अटेम्प्ट करना ही था हर हाल के अंदर। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ, तो ये सारे क्वेश्चन जो है बच्चों इकोनॉमिक सर्वे, जो ये परसेप्शन आप लोगों ने लगाया कि इकोनॉमिक सर्वे 18-19 डेटा पूछ लिया, 16-17 डेटा पूछ लिया, अब इतना पीछे जाके हम लोग नहीं पढ़ सकते। लेकिन जिन्होंने लेटेस्ट इकोनॉमिक सर्वे भी किया है 20-21 वाला भी, उससे यूं के यूं डायरेक्ट क्वेश्चन पिकअप है। ठीक है, 20-21 वाले सर्वे में भी 18-19 का भी डेटा होता है, 16-17 का भी डेटा होता है, वहां से क्वेश्चन पिक किए गए हैं। अगर आपको नहीं आते थे, अगर आपको गेस वर्क से जितनी आपको नॉलेज से उससे एलिमिनेट नहीं कर पा रहे थे, तो वो 2-4 क्वेश्चन छोड़ के आने थे। ठीक है, नेगेटिव नहीं करवाने थे हमने, वो क्वेश्चन छोड़ के आने थे। ठीक है, चले उसके बाद राजस्थान की कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंदर ट्राइबल फैमिली जो है, कौन सी ट्राइबल फैमिली को 35 केजी ऑफ वीट फ्रीली नहीं दिया जा रहा फूड सिक्योरिटी प्रोग्राम के अंदर। ठीक है, जो फूड सिक्योरिटी प्रोग्राम है उसमें कुछ ट्राइबल जो कम्युनिटीज हैं उनको 35 किलो वीट जो है, 35 किलो गेहूं डिस्ट्रीब्यूट दिया जाता है निःशुल्क, विदाउट एनी चार्जेस। तो कौन सी ट्राइबल कम्युनिटी को नहीं दिया जाता? मीना भीलवाड़ा के, उदयपुर के खैरवास, बारा के सहरिया, कथोड़ी बारा के। तो बहुत ज्यादा न्यूज में रहा है, इन तीनों ट्राइब्स को तो दिए जा रहे हैं। इसको कॉमन सेंस से सॉल्व किया जा सकता। मीना कम्युनिटी जो है वो हमारी काफी डेवलप्ड कम्युनिटी है, मेन स्ट्रीम सोसाइटी का पार्ट है, तो हो सकता है कि वो जनजाति इसमें ना इन्वॉल्व हो। अगर ये स्कीम आई है तो कुछ खास जनजाति के लिए आई होगी। ठीक है, तो कॉमन सेंस के बेस पे इसका आंसर निकल रहा था। भीलवाड़ा के मीना जो जनजाति है उनको ये 35 किलोग्राम निःशुल्क गेहूं नहीं दिया जाता, इन सारी कम्युनिटी को दिया जाता है। बारा में सहरिया कथोड़ी, उदयपुर के अंदर खैरवा। अब आपको RAS के लिए सीखने के लिए क्या है, वो आपसे अगला क्वेश्चन यहां से बना के दे देंगे कि उदयपुर में कौन सी जनजाति है, बारा में कौन सी जनजाति रहती है, और मैच द फॉलोइंग आपको करने के लिए दे देंगे। तो आपको याद करना है, बारा के अंदर याद करो, मैं टिप एंड ट्रिक बता रही हूँ, वीरान जगह में ठीक है, वीरान जगह के लोग जो हैं वो शहर घूमने जा रहे हैं, तो बारह के सहरिया शहर घूमने जा रहे हैं, सहरिया याद कर लो, ठीक है। अब कोई शहर जा रहा है तो वो अपनी सुरक्षा के लिए हथियार वथियार लेके जाएंगे, तो याद कर लो हथौड़ी साथ में लेके जा रहे हैं। तो दूसरी जनजाति बारह में है कथौड़ी, ये भी आपको याद हो जाएगा इससे, ठीक है। और उदयपुर में मेवाड़ के महाराणा रहे हैं, कोई दुश्मन आए तो उनको बोलते थे आ जाओ मैदान में तुम्हारी खैर नहीं, तो उससे आपको उदयपुर की जनजाति खैरवा भी साथ में याद हो जाएगी। क्लियर है सबको? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के अंदर राजस्थान का इन्वेस्टमेंट एरिया, निवेश क्षेत्र कौन सा है और कौन सा इंडस्ट्रियल एरिया जो है स्थित है, इन्वेस्टमेंट और इंडस्ट्रियल एरिया, ठीक है। तो मुंडावर, तिजारा, जोधपुर, पाली मारवाड़, मुंडावर, निमराना इंडस्ट्रियल एरिया, ये क्वेश्चन दिया है। जोधपुर, पाली मारवाड़, खुशखेड़ा, भिवाड़ी और निमराना इन्वेस्टमेंट एरिया। देखो इसमें दो फेजेस के अंदर आए हैं। पहले फेजेस में जो इन्वेस्टमेंट एरिया है, ठीक है, वो है खुशखेड़ा, भिवाड़ी और निमराना इन्वेस्टमेंट एरिया, ये अलवर के अंदर लोकेटेड है, ठीक है। बाद में जो है इसमें जोधपुर, पाली, मारवाड़ इन्वेस्टमेंट एरिया को भी ऐड किया गया है। तो आंसर्स इसके दोनों हो सकते हैं, लेकिन ज्यादा चांसेस जो फर्स्ट सबसे पहले आया है वो ये खुशखेड़ा, भिवाड़ा, भिवाड़ी और निमराना वाला हो सकता है, इसके आपको बोनस मार्क्स भी एग्जाम में मिल जाए, ठीक है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। इकोनॉमिक सर्वे में दोनों दिए गए हैं, पहले फेज में खुशखेड़ा, भिवाड़ी, निमराना आया है, दूसरे फेज में जोधपुर, पाली और मेवाड़ वाला एरिया आया है। क्लियर, मारवाड़, सॉरी मारवाड़ वाला एरिया आया है। क्लियर है सबको? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो ये इकोनॉमिक सर्वे से डायरेक्ट पिकअप है क्वेश्चंस का, तो इकोनॉमिक सर्वे हूबहू मेंस में भी इतना ही इक्वली इंपॉर्टेंट है। वो क्या बोल रही हूँ, मेंस नहीं, सॉरी, आप लोगों को कौन सा एग्जाम है, RAS PRELIMS, झंडू बाम हो जाता है बोलते बोलते, स्लिप ऑफ टंग, एक्सक्यूज कर दिया करो, इग्नोर कर दिया करो, ठीक है। हाँ, तो इस क्वेश्चन को कर रहे हैं हम, एक सेकेंड दीजिएगा मुझे। हाँ, तो अगला क्वेश्चन है, which of the following statement is not correct about Samagra Shiksha programme. जो समग्र शिक्षा प्रोग्राम है उसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। अब इन्होंने आपको ये बच्चे इसमें बहुत गड़बड़ करके आते हैं, जो गलत स्टेटमेंट पूछा है तो सही वाले पे टिक करके आ जाते हैं और आपका क्वेश्चन जो है बिना वजह ही गलत हो जाता है। तो इसमें आपको ध्यान रखना है, आप क्वेश्चन पेपर में कर सकते हो, नॉट करेक्ट पूछा है तो यहाँ पे छोटा सा ना क्रॉस बना दो, फिर आप ये स्टेटमेंट्स पढ़ो, तो जो स्टेटमेंट सही लगती जा रही है उस पर सही वाला टिक मार्क कर दो, जो गलत लगती जाती है उस पर गलत वाला, तो आपको आंसर डायरेक्ट चूज करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। कई बार अभी तो यहाँ पे एक एक स्टेटमेंट पूछी है, नेक्स्ट टाइम आपको वो कोड बना के दे सकते हैं, वन एंड टू गलत है, टू एंड थ्री गलत है, तो वहां पे अगर आपने इस तरह से मार्क कर लिया होगा ना अपना पेपर के अंदर, तो आपको आंसर्स मार्क करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो आइए इसमें देखते हैं कि कौन सा सही है कौन सा गलत है।
इसका ऑब्जेक्टिव है समग्र शिक्षा अभियान, नाम से ही पता चल रहा है सबको समग्र करना, एकत्रित करना, यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री और सेकेंडरी एजुकेशन, प्राथमिक शिक्षा माध्यमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण करना, मतलब वो शिक्षा सबको मिलनी चाहिए। दूसरा है bridging social and gender gaps in school education के अंदर जो सामाजिक गैप है, कुछ कम्युनिटीज एजुकेशन ले पा रही है, कुछ एरिया जो है क्षेत्र वाइज भी हो सकता है, ये सोशल गैप रीजन वाइज भी हो सकता है, कुछ एरिया ट्राइबल बेल्ट है वहां के बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे, जेंडर गैप मेल्स बच्चे बॉयज ज्यादा जा रहे हैं गर्ल्स नहीं जा रहे, तो उसको कम करना, ठीक है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का फ्लैगशिप प्रोग्राम है। अगला ऑप्शन है last option government of Rajasthan का फ्लैगशिप प्रोग्राम है, तो आपको ध्यान रखना है ये इकोनॉमिक सर्वे में आया हुआ है। अच्छा एक और बात बता देती हूँ, ये क्वेश्चन मैंने बहुत पहले पढ़ा था कहीं न्यूज में या इकोनॉमिक सर्वे में कहीं ना कहीं, लेकिन आप ये ना सोचे इन बीस दिनों में आपने क्या पढ़ा है सिर्फ वो ही काम आएगा, उससे पहले की नॉलेज भी आपको एग्जाम में हिट करती है। जब मैं ये क्वेश्चन पढ़ रही थी तो मुझे एग्जाम में हिट हिट कर रहा था मुझे ये चीज कि हाँ गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान का तो नहीं है फ्लैगशिप, जहां पे मैंने पढ़ा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है, तो आराम से आप जो है इस ऑप्शन पे पहुंच सकते हो। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आपको बस खुद पे सेल्फ कॉन्फिडेंस रखना है कि जो पढ़ा है आता है, वो आपको रिकॉल होगा। बहुत सारी चीजें आपने कोई चीज एक साल पहले भी पढ़ी हो ना तो वो भी आपकी मेमोरी में होती है, एग्जाम में जब ऑप्शंस आते हैं तो देख के आपको हिट करती हैं वो चीजें, आप सिर्फ अपने डर की वजह से उनको मार्क नहीं करके आप आते, तो ये चीजें हमें नहीं करनी एग्जाम में, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान का फ्लैगशिप प्रोग्राम तो नहीं है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जरूर है, और पहले दोनों स्टेटमेंट्स में बिल्कुल ठीक है, क्लियर है। तो ये चीज हो गई। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, Rajasthan SDG report 2020 आई, इसमें कौन से डिस्ट्रिक्ट ने टॉप किया? तो बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत बार करंट अफेयर्स में मैंने करवाया ही है, किया ही होगा। और हमने भी क्या करवाया है, हम वो चीज़ें करवा रहे हैं जो सिलेबस का पार्ट है, हम करंट अफेयर्स करवा रहे हैं, हम इकोनॉमिक सर्वे करा रहे हैं, क्योंकि वो हमें पता ही है करना है। तो क्वेश्चन वहां से तो आने ही थे, सिलेबस से ही क्वेश्चन आने थे, सिलेबस से ही आया है। तो इसका आंसर है झुंझुनू। अगली बार हो सकता है आपसे टॉप टू डिस्ट्रिक्ट पूछ ले, तो याद कर लो झुंझुनू के बाद दूसरा नंबर जो है वो जयपुर का है, ठीक है। इस बार टॉप टू पूछ लिए, अगली बार बॉटम टू भी पूछ सकते हैं, लोएस्ट नंबर पे कौन सा रहा? तो लोएस्ट नंबर पे आपको याद रखना है जैसलमेर रहा है एसडीजी इंडेक्स में, और जैसलमेर के बाद जो है बारह रहा है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। टॉप टू हो गए हमारे कौन कौन से, झुंझुनू और जयपुर, और बॉटम टू हो गए जैसलमेर और बारह। क्लियर है सबको? तो ये वो क्वेश्चन है, अभी तक जितने भी क्वेश्चन आए हैं सात क्वेश्चन, सातों के सातों बहुत आसान क्वेश्चन की श्रेणी में है, या अगर आपने पढ़े हैं तो आपको हिट कर जाएंगे एग्जाम में और आप बड़े आराम से इनको सॉल्व करके आ सकते हो। तो कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं आया अभी तक जो आपको छोड़ के आना है। एक्सेप्शन ये है कि अगर आपने बिल्कुल ही नहीं पढ़ा तो छोड़ के ही आओगे फिर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है मुख्यमंत्री राजश्री योजना, ठीक है।
ये किस चीज से रिलेटेड है? Develop positive attitude towards the girl child in society. Society के अंदर जो गर्ल चाइल्ड है, बालिका है, उसके लिए एक पॉजिटिव एटीट्यूड, सकारात्मक जो है दृष्टिकोण विकसित करना, फ्री कोचिंग देना एससी एसटी महिलाओं को, बच्चियों को, एक्सपोर्ट्स प्रमोट करना राजस्थान के, promotion of female literacy of SC and ST category. ठीक है, तो इसका डायरेक्ट डायरेक्ट आंसर जो है इसमें ऑप्शन नंबर ए है। जो ऑब्जेक्टिव्स लिखे होते हैं वो मैं बहुत ज्यादा स्ट्रेस करके पढ़ाती हूँ, आपको वर्ड टू वर्ड याद करवाती हूँ प्लस क्लासेस में, फ्री क्लासेस में या फिर यूट्यूब पे भी। क्यों? क्योंकि वो डायरेक्ट उठाए जाते हैं क्वेश्चन, स्टेटमेंट्स यूं की यूं एग्जाम में उठती हैं। तो ये भी वैसा ही क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री राजश्री योजना का ऑब्जेक्टिव क्या है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आया, उसका लक्ष्य क्या है, उद्देश्य क्या है, तो गर्ल चाइल्ड के लिए समाज में पॉजिटिव सकारात्मक दृष्टिकोण का विकसित करना। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे आसान क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन की श्रेणी में आएगा बिल्कुल, पिछवई जो हैंडीक्राफ्ट आर्ट है किस चीज से रिलेटेड है। तो हम क्या करते हैं एग्जाम में, हमारी ध्यान ही मुश्किल चीजों की तरफ जाता है, हमें मुश्किल अटेम्प्ट करना है। अभी तक एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं आया जो अटेम्प्ट ना हो सके अनलेस अनटिल आपने वो टॉपिक ही ना पढ़ा हो। ठीक है, तो पिछवई पेंटिंग किस चीज से रिलेटेड है? नाथ द्वारा से रिलेटेड है। बहुत आसान क्वेश्चन है चित्रकला के अंदर। अगर वो पेंटिंग्स के अंदर आपसे आर्टिस्ट के नाम पूछ लेते, ठीक है, कि अलवर पेंटिंग के ये आर्टिस्ट हैं, उदयपुर स्टाइल के ये आर्टिस्ट हैं, तब वो क्वेश्चन मुश्किल होता है। ये तो वेरी इजी श्रेणी में क्वेश्चन आता है, डायरेक्ट टर्म और टर्म से रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा है, तो ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आना ही था हर सूरत हाल। ठीक है, उसके बाद ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा मुश्किल लग सकता है जिन्होंने नहीं पढ़ा होगा। अगर ये क्वेश्चन नहीं आता तो ये पहला क्वेश्चन आया अब तक का या दूसरा क्वेश्चन जिसको आप लोग स्किप कर सकते हो अगर आपको नहीं आता तो। आर्टिफिशियल सिल्क जिसको हम टसर बोलते हैं वो राजस्थान में कौन सी जगह पे डेवलप किया जाता है? तो इसका डायरेक्ट आंसर है कोटा, उदयपुर और बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर। कहाँ पे डेवलप किया जाएगा? कोटा, उदयपुर और बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये जो है विकसित किया जा रहा है। ठीक है, इसको आप याद कर लो। इसका निमोनिक बता देती हूँ। बांसवाड़ा में आप याद करो, बांस जो है उनको जो इकट्ठा करके बांध रहे हैं तो वो याद करो सिल्क के धागे से बांध रहे हैं। ठीक है, तो आपको याद हो जाएगा बांसवाड़ा। उदयपुर मेवाड़ का पार्ट है, उदयपुर के जो राजा महाराजा याद कर लो सिल्क की ड्रेस पहनते हैं और उनके पास सिल्क का भरपूर कोटा है। ठीक है, सिल्क का भरपूर कोटा है, तो कोटा से आपको कोटा याद हो जाएगा। तो उदयपुर, बांसवाड़ा और कोटा यहाँ पे टसर आर्टिफिशियल सिल्क जो है डेवलप किया जाता है। ठीक है, तो आप याद कर सकते हो क्योंकि यही क्वेश्चन, इन्हीं में से कुछ क्वेश्चन अगले एग्जाम में रिपीट होते हैं, ये आरपीएससी का ट्रेंड है, तो हो सकता है आपके भी RAS Exam में सेम क्वेश्चन रिपीट हो जाए। ठीक है, अब ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है राजस्थान में डेयरी फार्मर्स के लिए जो दुग्ध किसान है, डेयरी किसान है, उनके लिए पहला जो है डायरेक्ट पेमेंट प्लेटफॉर्म विकसित किया गया। ये प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? अब ये पुराना क्वेश्चन है, इतना नया करंट का नहीं है, लेकिन हाँ मैंने कभी ये करवाया है जब से हम करंट अफेयर्स करते आ रहे हैं, तो मेरे को माइंड में हिट कर गया था कि हाँ एम से मिल्क, एम से मुंह पे हमने याद किया था, तो मेरे को हिट कर गया था ये आंसर। आपको भी करेगा, ये कोई मैंने रिवाइज थोड़ी किया आजकल में, ये बहुत पुराना क्वेश्चन है, लेकिन आपका माइंड आपको जवाब देता है। मैं ये बात कह रही हूँ, इसको ट्राई करना, आपको रिजल्ट्स मिलेंगे इसके, आपको रिजल्ट्स मिलेंगे, ठीक है। ये मैं बोल सकती हूँ आपको, मुंह पे, डेयरी पे, सब पे या फिर पे कैश। तो इसका डायरेक्ट डायरेक्ट आंसर है मुंह पे। काफी सारे बच्चे डेयरी पे करके आ सकते हैं अगर नहीं पढ़ा है, लेकिन अगर निमोनिक से याद कर लिया होगा तो इसका आंसर मुंह पे ही आएगा। काफी सारे स्टूडेंट सॉल्व करके भी आए होंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान गवर्नमेंट ने अब ये स्कीम भी करवाई हुई है, अभी हाल ही में न्यूज के अंदर थी ये, या तो बजट में अनाउंस्ड हुई है, ठीक है, ज्यादातर चांसेस है बजट में अनाउंस हुई है। राजस्थान गवर्नमेंट ने अनाउंस की है सुंदर सिंह भंडारी स्वरोजगार योजना 2021, करंट का डायरेक्ट क्वेश्चन है। इसके अंदर लोन्स जो है पचास हजार रुपए, मतलब कितने अमाउंट तक के लोन जो है पचास हजार लोगों को दिए जाएंगे इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस के लिए, ये स्पेशली आया है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए, ठीक है। चार परसेंट ब्याज पर, फोर परसेंट इंटरेस्ट रेट पर कितनी राशि तक के लोन जो है पचास हजार जो है लोगों को डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे, तो इसका आंसर है fifty thousand. Direct current affairs का क्वेश्चन था, ठीक है। अब कुछ चीजें आपके साथ एग्जाम में ऐसी भी होती हैं, जैसे मैं ये क्वेश्चन कर रही थी तो अभी ये क्वेश्चन मेरे माइंड में हिट नहीं किया, ऑल्दो मैंने पढ़ाया हुआ है, सारे इंटरेस्ट रेट सारे कैटेगरी वाइज बहुत अच्छे तरीके से कराया था। तो आपके साथ भी हो सकता है एग्जाम में कि आपकी पढ़ी हुई चीज है उसी टाइम आपके माइंड में हिट ना करे, तो आपको उस क्वेश्चन पे अटक के नहीं बैठ जाना है, हमने पढ़ा था फिर भी नहीं आता, ह्यूमन माइंड है हमारा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, उस क्वेश्चन को उस टाइम के लिए छोड़ देना है, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। आपकी मेमोरी से रिकॉल होगी अगर वो चीज़ तो आपको याद आ जाए तो उसको कराना, नहीं आ रहा तो छोड़ के भी आ सकते। तो वहां पे आपको कोई रिग्रेट नहीं करना, शोक नहीं मनाना कि पढ़ा हुआ था फिर भी नहीं आना, नहीं, उससे आपको जो आने वाले क्वेश्चन हैं जो आते होंगे उसको भी आप जो है गलत करके आ सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको माइंड मतलब आपको ध्यान रखनी है। तो इसका सही आंसर है पचास हजार रुपए। और करंट अफेयर्स के अगर आप वीडियोस देखोगे तो वहां से भी हो जाएगा। अगर आप मुझसे राजस्थान के सारे करंट अफेयर्स का मतलब एक मेगा सेशन चाहते हो तो वो भी बता देना, वो भी मैं आपको करा दूंगी, कमेंट सेक्शन में मेंशन करना ना भूलिएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन के बात करते हैं। आ, हाँ, ये क्वेश्चन डायरेक्ट डायरेक्ट दिया हुआ है चैप्टर नाइन्थ के अंदर, सोशल सेक्टर से रिलेटेड इकोनॉमिक सर्वे का है इसी वाले इकोनॉमिक सर्वे का 2020-21 का, राजस्थान गवर्नमेंट की इंदिरा गांधी मैटरनिटी न्यूट्रिशन योजना, ठीक है, इसके तहत जो है महिला को दूसरे बेबी के, दूसरे चाइल्ड के बर्थ पर कितने रुपए की राशि दी जाएगी, तो इसका आंसर है सिक्स थाउजेंड। कितनी दी जाएगी? सिक्स थाउजेंड रुपीज दी जाएगी। और इसी स्कीम से पहले अगली बार हो सकता है वो वाली स्कीम पे क्वेश्चन आ जाए, प्रधानमंत्री मातृत्व योजना, उसके तहत महिला को पांच हजार रुपए दिए जाते हैं तीन किश्तों में, एक हजार, दो हजार और दो हजार। तो आप उसकी राशि भी याद कर सकते हो, प्रधानमंत्री मातृत्व वंदन योजना ऐसा कुछ उसका नाम है, मुझे जितना ध्यान आ रहा है उस बेसिस पे मैं आपको बता रही हूँ। और ये क्वेश्चन जो है इक्कीस सितंबर को ही हमने प्लस क्लास में पढ़ा था, ये वाला जो पॉइंट है इक्कीस सितंबर को ही, और वेरी नेक्स्ट डे क्वेश्चन आ गया। इसीलिए बोल रही हूँ घबराए नहीं कि बीस दिन बाकी हैं तो कुछ नहीं हो सकता, आखिरी दिन भी जो पढ़ते हो, पेपर से पह, थोड़ी देर पहले भी जो पढ़ते हो, कई बार वही क्वेश्चन डायरेक्ट आपके साथ आ जाते हैं। आपकी इंटेंशन कैसी है, ठीक है, आपका डेडिकेशन कितना है, उस पर चीजें डिपेंड करेंगी, ठीक है, और आप कितनी मेहनत कर रहे हो, ठीक है, बिना इमोशनल हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये कॉमन सेंस से भी सॉल्व किया जा सकता था। निर्भया कोष को, निर्भया फंड को पूरा यूटिलाइज करने वाला राजस्थान देश में कौन सा स्टेट बन गया है, कौन से नंबर पे आया? तो डायरेक्ट आंसर था इसका तो फर्स्ट, ये तो बिल्कुल छोड़ के नहीं आना था, इजी है, ठीक है। इसके लिए ये मैंने सुपर डिटेल करंट अफेयर्स में आपको कराया था, पुराने वीडियोस देखोगे। निर्भया मशीन के लिए जो स्टाफ की इसमें अपॉइंटमेंट की गई, लेटेस्ट मशीनरी खरीदी गई, निर्भया फंड को पूरी तरह से यूटिलाइज करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस प्लान की, राजस्थान सरकार की इसके लिए तारीफ भी की थी। तो निर्भया फंड फर्स्ट इसका आंसर आएगा। क्लियर है सबको ये चीजें। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, देखते हैं कौन सी जो है सिविल सर्विस ऑर्गेनाइजेशन जो है उसने that gained prominence during Covid pandemic for providing services, support and security to migrant labourers के लिए कौन सी संस्था जो है उसने बहुत अच्छा काम किया, ये क्वेश्चन है। रोजगार ब्यूरो, अर्थ आजीविका ब्यूरो और पत्थर मजदूर खान यूनियन। तो ये या तो आता होगा या तो नहीं आता होगा, ये मैंने इतना ज्यादा नहीं पढ़ा, बट इसका आंसर आजीविका ब्यूरो है। अगर आता है तो करें, नहीं आता तो स्किप कराएं इसको, ठीक है। क्लियर है सबको? तो सी इसका आंसर हो जाएगा, आजीविका ब्यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन तो पता नहीं कितनी ही बार करा दिया होगा, बार बार ये क्वेश्चन मैंने तीन चार बार करवाया है, जब भी इससे कोई भी लेटेस्ट न्यूज आती रही है इससे रिलेटेड, तो ये क्वेश्चन हमने किया ही है, ठीक है। तो देखते हैं, Ayushman Ayushman Bharat Mahatma Gandhi Rajasthan health insurance scheme, कौन सी स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो इसके अंदर नया फेज, मैंने बकायदा जोर देके बताया था कि अगर नए फेज पे क्वेश्चन आए, नया चरण कब से शुरू हुआ है, तीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस से शुरू हुआ, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है।
इससे फ्री ट्रीटमेंट मिलेगा सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल्स, बिल्कुल सही है, दोनों के अंदर मिलेगा। कॉमन डिजीज, आम बीमारियों के लिए पचास हजार रुपए तक का इंश्योरेंस कवर है। दूसरा इन्होंने लिख दिया सीरियस बीमारियों के लिए पांच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस, तो ये गलत है, टोटल पांच लाख का है, पचास हजार आम बीमारियों के लिए है, साढ़े चार लाख सीरियस बीमारियों के लिए, तो डी ऑप्शन गलत हो जाएगा, इसमें आंसर हो जाएगा only A B and C, B would be the right answer, ये हमारा इसमें सही आंसर होने वाला है। ठीक है, क्लियर है? अच्छा इधर ही जाना पड़ेगा, रुके। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़ा आसान क्वेश्चन, बहुत न्यूज में रहा ये क्वेश्चन कि डेजर्ट 921 जो मिलिट्री एक्सरसाइज है इसका बेस पॉइंट कहाँ पे है, तो पढ़ा हुआ है तो आएगा, बहुत आसान क्वेश्चन है, डेजर्ट वाले एरिया में मरुस्थल में ही मिलेगा, तो इसका आंसर है जोधपुर। ठीक है, तो ये क्वेश्चन करके आने थे, वन लाइनर क्वेश्चन थे, कहीं ना कहीं जरूर पढ़ा होगा आप लोगों ने न्यूज में, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। उसके बाद नेक्स्ट है स्माइल प्रोग्राम, इनिशिएटिव है government of Rajasthan, education department ने इसको लॉन्च किया। इसको किसने लॉन्च किया है? एजुकेशन डिपार्टमेंट ने इसको लॉन्च किया है स्टूडेंट्स को फैसिलिटेट करने के लिए लॉकडाउन पीरियड के अंदर, ताकि वो घर से ही पढ़ सके, स्कूल्स तो बंद थे, घर पे जो गरीब बच्चे हैं लॉकडाउन पीरियड में उनको खाना और नेसेसरी जो उनकी ज़रूरियात की चीज़ें वो उनको पहुंचा के आए, फ्री बुक्स देना स्टूडेंट्स को गांव वाले एरिया के अंदर, food and necessary items to poor children in both rural and urban areas. तो इसके अंदर आपको ध्यान रखना है ये जो है, देखो अब इसमें आप क्या कर सकते हो ना, कॉमन सेंस यूज की जा सकती है। कैसे, मैं बताती हूँ। देखिए इन्होंने क्वेश्चन में ही दिया है, राजस्थान एजुकेशन डिपार्टमेंट ने ये प्रोग्राम लॉन्च किया है। अगर सीधा स्ट्रेट कॉमन सेंस आए तो कुछ ना कुछ शिक्षा से रिलेटेड होगा। कैसे यहाँ पे आपको कॉमन सेंस यूज करनी थी, अगर नहीं भी पढ़ा है तो कैसे ये क्वेश्चन सॉल्व करना। शिक्षा से रिलेटेड है तो फूड वाले दो ऑप्शंस बन रहे हैं, इनको निकाल दो, इनको हम बड़े आराम से एलिमिनेट। अब जब हम दो ऑप्शंस में पहुंच गए हैं तो मैंने क्या कहा है, क्वेश्चन सॉल्व करके आना है। अब आप एक चीज सोचो, तीसरा ऑप्शन क्या कह रहा है, provide free books to students in rural areas. गांव वाले एरियाज में फ्री बुक्स प्रोवाइड करना। लॉकडाउन तो सबके लिए था, शहरों के लिए भी था, गांव के लिए भी था, पूरे हिंदुस्तान में लगा था। तो उस तरीके से अगर आप सोचो तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, facilitate students to learn from home during the lockdown इस पीरियड। इसके अंदर एजुकेशन डिपार्टमेंट भेदभाव नहीं करेगा रूरल और अर्बन एरियाज के अंदर। ठीक है, तो फर्स्ट या थ्री में से आपको चूज करना था, कुछ हो सकता है थ्री पे भी मार्क करके आए हो, लेकिन अगर कॉमन सेंस थोड़ा सा माइंड आपका चले, ये माइंड चलने लग जाता है प्रैक्टिस से। जैसे जैसे आप एमसीक्यूज प्रैक्टिस करते हो, जो जो आपका नॉलेज बेस बनता है दिन बाय दिन, तब जाके ये डेवलप होता है। ठीक है, तो आप अगर आज से भी शुरू करो तब भी आपका माइंड फ्री माइंड होकर यूज करोगे तो शुरू करना, काम करना शुरू कर देता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो ये कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन था जो मैं आपको बोल रही थी, बताऊंगी कैसे आपको किसको यूज करना है। ठीक है, अब मेरे को बार बार इधर उधर होना पड़ता है क्योंकि इंग्लिश की स्लाइड्स इस साइड है, ठीक है, तो मैं कुछ कर नहीं सकती, इग्नोर कर देना आप लोग, यही बोलूंगी, ठीक है। अच्छा, फिर जो है पद्मश्री अवार्ड 2021 का किसको दिया गया, इन्होंने स्पेशली वो पूछा है कौन से क्षेत्र में, लिटरेचर और एजुकेशन के अंदर, ठीक है। इससे पहले जो क्वेश्चन आया था टेक्निकल एजुकेशन का कॉलेज लेक्चरर का, उसमें म्यूजिक क्षेत्र में ये क्वेश्चन पूछा था, लाखा खान जी को किस चीज के लिए अवार्ड दिया गया, तो पद्मश्री इनको म्यूजिक क्षेत्र में दिया गया सारंगी के लिए, ठीक है। अगली बार क्वेश्चन हो सकता है तीनों का पूछ ले, पद्मश्री बहुत इंपॉर्टेंट है, रिपीट हो रहा है ये एग्जाम्स में क्वेश्चन, तो तीनों जिन भी पर्सन को पद्मश्री मिला है वो मैच द फॉलोइंग भी दे सकते हैं कि इन पर्सन को किस क्षेत्र में मिला, इन पर्सन को किस क्षेत्र में मिला, या किस किस को मिला या नहीं मिला, वन टू एंड थ्री करके भी ऑप्शंस दे सकते हैं। तो अभी जो है लिटरेचर और एजुकेशन सेक्टर में मिला है अर्जुन सिंह शेखावत जी को। तो करंट अफेयर्स जब किए थे हमने, ये किया हुआ है, अब मैं वो स्लाइड्स दोबारा ढूंढ के निकालूं कहाँ करवाया, तो वो बड़ा लंबा चौड़ा काम हो जाता है, ठीक है। I hope कि आप लोग ट्रस्ट तो करते ही हैं, जो हमने पढ़ा है वो आएगा ही, ठीक है। मैगजीन्स में दिए होते हैं तो वहीं से हम लोग पढ़ते हैं, तो ऑब्वियसली नेचुरल सी बात है कि क्वेश्चन तो सिलेबस से ही आएंगे, ठीक है। अर्जुन सिंह शेखावत इसका आंसर हो जाएगा। हाँ, एक मिनट, इसको मुझे थोड़ा सा बड़ा कर लेने दो। अगर आपको इस तरीके के क्वेश्चन सॉल्व करना आपको समझ अच्छा लग रहा है इस तरीके से एनालिसिस, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आने वाले ट्वेंटी डेज में बहुत अमेजिंग वीडियोस आने वाले हैं आप सबके लिए। और आपको किस किस टॉपिक्स पे, किस किस चीज़ों पे वीडियोस चाहिए RAS PRELIMS के लिए या वीडियो के लिए, तो मुझे ज़रूर बताइएगा। अभी हमारा मेन जो सत्ताईस अक्टूबर तक तो जो टारगेट रहेगा वो RAS Exam है, ऑब्वियसली उसका सिलेबस मैच है तो वीडियो में वो इनडायरेक्टली काम आने वाला है, लेकिन उसके बाद फिर हम मेन फोकस वीडियो के ऊपर करेंगे, ठीक है। चलिए, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट कौन सी सिटी को सेलेक्ट किया है? बच्चे बच्चे को पता है जयपुर, तो ये क्वेश्चन तो ऐसे हैं जो छोड़ के नहीं आने। हम क्या करते हैं, मुश्किल की तरफ भागते हैं, तो आप आसान चूज, चूज कीजिए ताकि आपके क्वेश्चन सही हो। देखो आसान क्वेश्चन हो या मुश्किल क्वेश्चन, नंबर तो दोनों के बराबर मिलेंगे। आसान गलत होगा तब भी सेम नंबर कटेंगे, मुश्किल गलत होगा तब भी सेम गलत करेंगे। मुश्किल का गलत होना समझ में आता है, लेकिन आसान का गलत होकर के आना बेवकूफ़ी कहलाता है, तो वो बेवकूफ़ी हम RAS PRELIMS के एग्जाम में अफोर्ड नहीं कर सकते, ठीक है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन है, घोटारू गांव में इंडो पाक बॉर्डर के पास एक नया यूनिक पार्क बनाया जा रहा है, तो ये पार्क कौन से जिले में लोकेटेड है राजस्थान के? तो इसका आंसर सीधा जैसलमेर होगा। अब इसके लिए कोई जरूरी नहीं है, कुछ बच्चे ना इंडो पाक बॉर्डर, कुछ बच्चे यूनिक पार्क के बारे में सोचने लग जाएंगे, अच्छा कौन सा पार्क डेवलप किया है, हमने तो ये कभी पढ़ा ही नहीं। तो यहाँ पे अगर आपने माइंस एंड मिनरल्स भी पढ़ा होगा ना, तो घोटारू विलेज हम वहां पे भी पढ़ते हैं कि प्राकृतिक गैस मिलती है वहां पे, जैसलमेर के अंदर। तो इसको कहते हैं प्री एग्जिस्टिंग नॉलेज को यूज करना करंट अफेयर्स के क्वेश्चन में, ठीक है, क्योंकि वो क्वेश्चन उसने करंट का दिया लेकिन पूछ आपसे इंफॉर्मेशन वो स्टैटिक मांग रहा है, ठीक है, स्टैटिक मांग रहा है। तो कोई जरूरी नहीं है कि आप क्वेश्चन देख के घबरा जाएं, आपको प्री एग्जिस्टिंग नॉलेज यहाँ पे यूज करना था बहुत सुपर्ब तरीके से। तो ये क्वेश्चन बड़े आराम से, आपको यूनिक पार्क के बारे में पढ़ा हो या ना पढ़ा हो, माइंस एंड मिनरल्स पढ़ा है तो ये क्वेश्चन सॉल्व किया जा सकता था। घोटारू इसका आंसर आ जाएगा, जैसलमेर के अंदर लोकेटेड है, ठीक है। तो करंट से उसने स्टैटिक क्वेश्चन आपसे पूछा है, इसी तरह के क्वेश्चन पूछते हैं आरपीएससी। उसके बाद under one district one product scheme जो है राजस्थान गवर्नमेंट की, मिल्क जो है कौन से जिले से एसोसिएटेड है। अब ये क्वेश्चन आया था करंट में, मेरे को याद है उस टाइम पे मैं शायद छह सात बजे सुबह करंट अफेयर की क्लास हुआ करती थी, छह बजे फिक्स टाइम होता था, तो तब मैंने ये पढ़ाया था। और मैंने जितने भी हमारे सत्ताईस अट्ठाईस जिले इस स्कीम के लिए सेलेक्ट किए गए हैं, हर डिस्ट्रिक्ट का प्रोडक्ट याद करवाया था टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तो ये क्वेश्चन देखा मैंने, तो अभी हाल ही में रिवाइज नहीं किया, हो सकता है छह महीने पुराना क्वेश्चन है ये, तब आया था सात महीने पहले पुराना, लेकिन मेरे को माइंड में हिट किया कि मैंने शायद बच्चों को याद करवाया था मिल्क जो है, दूध जो है, दूध वाले भैया जब घर पे जो देके जाते हैं वो ढोल में लाते हैं, तो मैंने इसको हिट किया कि इस ट्रिक से हमने याद किया था मिल्क जो है वो धौलपुर के अंदर मिलेगा और यही आंसर है इसका, ठीक है। तो मैंने बाकायदा ट्रिक्स के साथ सारे डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट्स के न्यूज़पेपर कटिंग लेके वो एक्सप्लेन किया था ये क्वेश्चन आप सबको, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा one district one product scheme Rajasthan government की, मिल्क किससे रिलेटेड है, धौलपुर से रिलेटेड है, ठीक है। अब आप लोग सोचेंगे करंट अफेयर्स एक साल के करें या दो साल के करें, देखो एक साल के आइडियली तो एक साल के करने चाहिए। कुछ क्वेश्चंस जो पुराने आते हैं वो रिपीट हो ही जाते हैं, कहीं ना कहीं न्यूज़ में रहते हैं, ठीक है। अगर आपको पिछले सालों के भी करने हैं तो आप बता सकते हो, उसमें कोई लंबा चौड़ा टाइम नहीं लगेगा, आपका एक दिन या दो दिन ही लगेगा। पिछले सालों के हमारे प्लेटफॉर्म पे वीडियोस पड़े हुए हैं मेरे करंट अफेयर्स वाले, बत्तीस तैंतीस वीडियो है राजस्थान के, कवर करो, खत्म करो कहानी को, ठीक है। उसके बारे में सोचते मत रहो, उसको कर करा के खत्म करो, ठीक है, ये चीज़ है। चले नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन। महाकवि कन्हैयालाल सेठिया अवार्ड 2020 का किसको दिया गया है? तो ये अवार्ड से रिलेटेड है, पद्मश्री अवार्ड पे क्वेश्चन आ गया, ठीक है, इस पे कन्हैयालाल सेठिया अवार्ड पे क्वेश्चन आ गया, 2020 का पूछ रहे हैं तो डायरेक्ट है, ये तो याद ही करना पड़ेगा। तो इसका आंसर है अरविंद कृष्णा। अगर आता है तो करके आओ, नहीं पढ़ा तो मत करके आओ फिर, ठीक है, ये है। या फिर अगर आपको इन पर्सनैलिटीज की इंफॉर्मेशन है, इनके बारे में कुछ पता है, उससे निकाल सकते हो तो ठीक है, अगर आता है तो ठीक है, किया ही होगा ये question, mostly award related question है। उसके बाद ये है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी। अब ये क्वेश्चन आ गया स्पोर्ट्स रिलेटेड, अवार्ड्स और स्पोर्ट्स रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे क्योंकि RAS में भी डायरेक्टली मेंशन्ड है स्पोर्ट्स रिलेटेड एक्टिविटीज, अगर लास्ट वाला आप देखोगे तो। तो इसके अंदर राजस्थान सेमीफाइनल में पहुंचा था कौन से राज्य को हराकर, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो इसका आंसर है बिहार। डायरेक्ट पढ़ा हुआ है तो आएगा, नहीं पढ़ा हुआ तो नहीं आएगा, ठीक है, वो चीज है।
अगर जबरदस्ती इसमें तुक्के नहीं लगा के आने होते, आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो छोड़ दो, ठीक है। एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर जी ने फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन का लॉन्च किया है, ठीक है, हनी प्रोड्यूस करने के लिए, शहद प्रोड्यूस करने के लिए। तो राजस्थान के कौन से जिले में, कौन से जिले में इसको लॉन्च किया गया, ये क्वेश्चन है। प्रतापगढ़, बीकानेर, करौली, भरतपुर। तो शहद जो है कहाँ पे मिल रहा है, भरतपुर के अंदर इसको लॉन्च किया गया है, तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ना, नंद किशोर आचार्य जी को साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला 2019 का, ठीक है। तो कौन सी उनकी क्रिएशन या कौन सी उनकी बुक के लिए या उनकी रचना के लिए उनको दिया गया? रात रेत राग, आती है मृत्यु, छीलते हुए अपने को, वह एक समुद्र था। तो ये क्वेश्चन मुझे कैसे याद हुआ, क्योंकि मैं एसीएफ की तैयारी करा रही थी उस टाइम पे, करंट अफेयर्स में मैंने कराया था, पुराने करंट अफेयर्स उठा के देखोगे, ठीक है, तो उसमें आपको मेरे को एकदम माइंड से हिट किया कि मैंने छीलते हुए अपने को जरूर पढ़ाया था बच्चों को, तो यही आंसर है, सी इसका आंसर हो जाएगा। तो ये पुराना करंट अफेयर्स है, अगर आप लोग अभी इस समय नहीं कर पा रहे हैं पुराने करंट अफेयर्स तो छोड़ के आएंगे इस तरह के क्वेश्चन को, लेकिन अगर जिन्होंने 19-20 के भी पुराने मेरे वीडियोस देखे होंगे तो उनसे ये क्वेश्चन बन भी जाएगा, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। लेकिन अगर आपको नहीं आता, जबरदस्ती आपके पास टाइम नहीं है 19-20 के क्वेश्चन करने का, कोई बात नहीं, ठीक है। 15 क्वेश्चन आते हैं अगर करंट अफेयर्स के, अगर आप 10-12 भी ठीक कर आते हो तो आपका काम चल सकता है, प्रीलिम्स निकल सकता है, ठीक है, ये बताना चाह रहे हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। कहने का मतलब है चाहे एक साल पुरानी इंफॉर्मेशन हो, अगर आप एकदम से नजर जाएगी आपके क्वेश्चन पे, आपको आंसर हिट होंगे, मैं ये बोल रही हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेस्ट जोन कल्चरल सेंटर जो है उदयपुर के, उनके डायरेक्टर किसको अपॉइंट किया गया? तो sports related activities, persons, awards, direct direct questions आते हैं इनके ऊपर। तो इसका आंसर है किरण सोनी गुप्ता जी को अपॉइंट किया गया, ठीक है। तो ये आंसर हो गया। तो अभी तक कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं आया कि जिसमें आप अटक जाओ, ये सारे फैक्चुअल क्वेश्चन है। RAS में भी ऐसे ही आएंगे, कोई कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन मिला हो जिसमें लॉजिक कुछ हमें लगाना पड़े, ऑल्दो हमें कॉमन सेंस के मिले, प्री एग्जिस्टिंग नॉलेज के क्वेश्चन मिले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे तो पढ़ाई ही जरूरी है, अगर आपने पढ़ा होगा तो आएंगे, नहीं पढ़ा होगा तो नहीं आएंगे। तो कोई बहुत ज्यादा मुश्किल या बिल्कुल आउटराइटली डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं आया, अगर नहीं आता है तो तब छोड़ना है हमें, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सेकेंड दीजिएगा मुझे, पानी पी लेती हूँ, एक मिनट बस, ज्यादा टाइम नहीं लूंगी, एक सेकेंड। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the award given by Rajasthan State Sports Council for best sports coaches.
तो कोच यानी कि जो शिक्षक होते हैं, जो ट्रेनिंग देते हैं, प्रशिक्षक, प्रशिक्षक, ठीक है। राजस्थान स्टेट स्पोर्ट्स काउंसिल जो है प्रशिक्षक के लिए, स्पोर्ट्स कोचेस जो होते हैं उनके लिए कौन सा अवार्ड देती है? तो ये अवार्ड था, कॉमन सेंस क्वेश्चन था। देखो द्रोणाचार्य अवार्ड जो है ना, अर्जुन अवार्ड, द्रोणाचार्य अवार्ड, ये सेंट्रल लेवल पे दिए जाते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पे, तो इसको आप जो है एलिमिनेट कर सकते हो। मेजर ध्यानचंद जो है वो खुद एक प्लेयर रहे हैं बहुत बड़े, उनका नाम किस चीज में फेमस है? प्लेयर के रूप में फेमस है, कोच के रूप में फेमस तो नहीं है, तो ये आप ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हो, जैसे अर्जुना अवार्ड दिए जाते हैं, ठीक है। महाराणा प्रताप अवार्ड भी इसका आंसर नहीं है, तो इसमें आप एलिमिनेट करके पहुंच सकते थे कि कोच कौन रहे हैं, गुरु वशिष्ठ जरूर कोच रहे हैं, ठीक है। राम जी के और लक्ष्मण जी के रामायण में आपने पढ़ा हो तो उनके नाम पर यह अवार्ड है, ऑप्शन नंबर सी। तो ये क्वेश्चन था कॉमन सेंस पे, अगर आपने नहीं भी पढ़ा ना तब भी हम कॉमन सेंस यूज करके क्वेश्चन करके आ सकते हैं एग्जाम में, ठीक है। और अगर कोई कॉलेज लेक्चरर वाले स्टूडेंट्स इसको देख रहे हैं तो अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर कीजिएगा। ऑल्दो आप सबने किया है, मैं सबके स्क्रीनशॉट दिखाऊंगी, टेलीग्राम पे तो मैंने शेयर कर दिए थे, रिकॉर्डिंग्स भी शेयर की थी मैंने स्टूडेंट्स की, तो दिखाऊंगी किसी दिन किसी क्लास में, ठीक है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन करवाया हुआ था, बड़े चिल्ला चिल्ला के करवाया था ये क्वेश्चन, है ना। ओलंपिक जीतने वालों को कितनी राशि मिलेगी, जो राजस्थान सरकार ने राशि बढ़ा दी है, ठीक है। Winners of Olympic Asian Commonwealth Games को जो गोल्ड मेडल जीत के आएंगे उनकी राशि कितनी कर दी गई है, तीन करोड़ रुपए। मैंने याद करवाया था इसमें बाकायदा, अगर आपको याद हो, गोल्ड वालों को एक दो तीन हमें याद करना था, गोल्ड वालों को तीन करोड़, सिल्वर मेडल वालों को दो करोड़ और जो ब्रॉन्ज जीत के लाएंगे उनको एक करोड़ रुपए मिलेंगे। कितने से इनकी राशि बढ़ाई गई वो भी कराया था, और जो नेशनल लेवल पे जो दूसरे गेम्स जीत के आएंगे उनकी अलग राशि थी, दस बीस तीस लाख थी, और उसको बढ़ा के कितना कितना किया था, सारा मैंने आपको up to date I think in detail याद करवाया था, याद तो जरूर आया होगा। तो ये आंसर मेरे ज्यादातर स्टूडेंट सही ही करके आए हैं, तीन crore is the right answer, ठीक है। उसके बाद ये क्वेश्चन भी करवाया था, ठीक है, करंट अफेयर्स में आया था। जो करंट में न्यूज में चीजें कोई बदल नहीं सकता उसको, जो करंट में वो वही रहेगा और हमें वहीं से कराना है, ठीक है। बस इतना है कि कि हमने आपको उसको बस याद ही करवाया था, ठीक है। तो राजस्थान के कौन से डिस्ट्रिक्ट में वर्ल्ड का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है, ये तो मैंने फुल डिटेल कराया था कि वर्ल्ड का पहला सबसे बड़ा स्टेडियम कौन सा है, दूसरे नंबर का सबसे बड़ा स्टेडियम कौन सा है। इसमें मेरे ख्याल से पहले नंबर पे गुजरात का मोटेरा स्टेडियम है, दूसरे पे लंदन का कोई स्टेडियम है, और तीसरा जो बनने जा रहा है वो अपने जयपुर के अंदर। अगली बार के लिए बता देती हूँ, RAS के लिए आपसे इसमें गाँव का नाम भी पूछा जा सकता है, जयपुर में कौन से गाँव में ये स्टेडियम बन रहा है, तो चौप गांव में बन रहा है, ठीक है। कौन से गांव में? चौप विलेज के अंदर बन रहा है, तो ये भी आप याद कर सकते हो, अगली बार प्रॉपर जगह आपसे पूछी जा सकती है। और ये मैंने याद करवाया था कैसे, क्रिकेट में चौके छक्के तो लगेंगे, तो चौके से आप चौप गांव बड़े आराम से आपको याद हो जाएगा, ठीक है। और एक और चीज बता देती हूँ, चूंप, चूंप जो है वो एक ऑर्नामेंट है, ठीक है। चूंप जो है राजस्थान आर्ट एंड कल्चर में हम लोग पढ़ते हैं, आभूषण है चूंप। ये कहाँ पर वेयर किया जाता है? दांतों के बीच में, ठीक है। दांत तो हम बोलते हैं ना फिंगर ऑन योर लिप्स, चुप कराने के लिए क्या बोलते हैं, चुप हो जाओ। तो जब कोई चुप होता है तो उसके दांत अंदर बंद हो जाते हैं, तो याद कर सकते हो चूप जो ऑर्नामेंट है वो टीथ का, दांतों का ऑर्नामेंट है। ये क्वेश्चन अगर बाय चांस आपको आ जाए तो आपको लिंक करके पढ़ना भी आना चाहिए, ठीक है, एग्जाम के लिए। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ अच्छा, ये क्वेश्चन हिस्ट्री का, हाँ अब वो क्वेश्चन आ गए हैं जो आपको शायद ना आते हो और जो आपको छोड़ के आने हैं, ठीक है। Commander of Alauddin who was killed during expedition of Ranthambore, Ranthambore अभियान के तहत अलाउद्दीन का कौन सा सेना नायक मारा गया था? तो ये तो हिस्ट्री पढ़ रखी होगी तो आता होगा, करके होगे, वरना ये क्वेश्चन है जो देखते ही कि नहीं आ रहा, नहीं पढ़ा, कोई खाबो ख्यालों में भी नहीं है, युद्ध हमने नहीं पढ़ रखा हिस्ट्री, तो ये छोड़ के आने वाले क्वेश्चन होते हैं, खाम का नेगेटिव नहीं कराने होते इसमें। तो इसका आंसर नुसरत खान है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है टू बी स्किप्ड। अगर हिस्ट्री के एक्सपर्ट हो, हिस्ट्री पढ़ी है, आता है तो करो, वरना छोड़ दो बिना सोचे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी साइट है जहां पे माइक्रोलिथिक कल्चर के आपको जो है वो मिलेंगे प्लेसेस है, लघु पाषाण युग से रिलेटेड। तो इसका आंसर जो मोस्टली मैंने जगह पर देखा है तो वो वन टू एंड थ्री ये ऑप्शन बता रहे हैं, सोजत, धानेरी, तिलवाड़ा। तो ये भी वही है, डिटेल में पढ़ के जाओगे हिस्ट्री में तो आता होगा तो करो, नहीं आता तो खामखा रिस्क लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और कई बच्चे हो सकता है इसमें तुक्का लग सकता है, डी पे अगर आप क्लिक करके आओ ऑल ऑफ द अबव, तो वो रिस्क कई बार हेल्प कर जाता है, तो चाहो तो इसमें ले सकते थे अगर बिल्कुल नहीं आता तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करमसोत क्लैन जो है वो कौन सी डायनेस्टी से रिलेटेड है? करमसोत क्लैन, तो इसका आंसर है राठौड़। ये हिस्ट्री के वो डिफिकल्ट क्वेश्चन है, आते हैं तो करो, नहीं आते तो छोड़ो, डायरेक्ट बोलूंगी मैं इसमें आपको, ठीक है। इसमें रिस्क लेना हम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते। ये क्वेश्चन जो है ये आपको आता होगा, ये आसान है कि आमेर के राजा मानसिंह फर्स्ट के टाइम पीरियड में उन्होंने किसको पैट्रोनाइज किया था, कौन से आर्टिस्ट को? कुलपति मिश्र, बिहारी, नरोत्तम कवि, जगन्नाथ। तो ये हम पढ़ ही लेते हैं जब हम कछवाहा डायनेस्टी पढ़ते हैं, अगर आपने पढ़ा होगा तो आता होगा, या इसका जिक्र पेंटिंग्स में भी आ जाएगा, ठीक है, कि उन्होंने कौन सी पेंटिंग बनाई, किसके टाइम पीरियड में बनाई, कौन से स्कॉलर्स रहे लिटरेचर में, कहीं ना कहीं इसका जिक्र आर्ट एंड कल्चर में आपको मिलेगा। तो अगर वैसा कोई फैक्ट आपको याद हो तो आप करके आ सकते हो। तो इसका आंसर है जगन्नाथ, ठीक है। तब आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें, वरना नहीं आता तो बिल्कुल ना करें, मैं नहीं सजेस्ट करती इसको अटेम्प्ट करें।
अब ये वो क्वेश्चन है जो सेवन स्टार क्वेश्चन, मैं चिल्ला चिल्ला के बोलती हूँ, राजस्थान आर्ट एंड कल्चर में आरपीएससी में ऐसा बहुत रेयर होगा, zero point zero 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 one percent chances होंगे लोक देवता, लोक देवियों, संत और संप्रदाय से क्वेश्चन ना आया हो। तो लोक देवता के ऊपर क्वेश्चन आ गया है, ठीक है। ये मैंने प्लस क्लास में कराया था। Identify the place which is not at all related to folk deity Ramdev ji से कौन सा प्लेस रिलेटेड नहीं है। तो मसूरिया पहाड़ी जोधपुर में उनका मंदिर है, बिल्कुल रिलेटेड है, ठीक है। रूनीचा राम सरोवर जहां पे उन्होंने समाधि दी थी, बिल्कुल रिलेटेड है। पोखरण के भैरव राक्षस को इन्होंने हराया था, तो बिल्कुल रिलेटेड है। तो इसका आंसर हो जाएगा बनेड़ा, बड़े आराम से निकल रहा है, ठीक है, बड़े आराम से निकल रहा है। और मसूरिया अभी अभी थोड़े दिन पहले मैंने कराया है, आजकल परसों में, एक और संत से रिलेटेड ये प्लेस है। तो दो जो है लोक देवता और संत से रिलेटेड मसूरिया पहाड़ी रिलेटेड है, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजपूत लीडर्स के नाम बताओ जो शेरशाह के साथ थे मालदेव के खिलाफ। तो वही है, ये तो पढ़ा होगा तो आता होगा, हिस्ट्री इतने डिटेल पढ़ के गए होंगे। तो बीरमदेव और राव कल्याणमल, ये इसका आंसर हो जाएगा, बीरमदेव और राव कल्याणमल, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ये क्वेश्चन बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है। Which of the following is not a Vaishnav sect, Vaishnav cult से रिलेटेड कौन सा जो है हमारे इसमें नहीं है? निष्कलंक, लालदासी, निम्बार्क और वल्लभ। अब आपको निष्कलंक को देख के परेशान नहीं होना एग्जाम में, आपको ये चीज सोचनी है कि वैष्णव कौन सा है, नॉन वैष्णव कौन सा है, निर्गुण कल्ट से रिलेटेड कौन सा है। कुल मिला के ये निर्गुण कल्ट पूछ रहे हैं। तो लालदासी हमने जरूर पढ़ा है कि किससे रिलेटेड है, निर्गुण कल्ट से रिलेटेड है, ठीक है। लालदास जी जो हैं किससे रिलेटेड है, इनके फॉलोअर्स मेव कम्युनिटी के लोग होते हैं, अलवर भरतपुर वाले इलाके के। लालदास जी के गुरु जो है मुस्लिम संत थे गद्दन चिश्ती जी, उनसे इन्होंने जो है दीक्षा ली थी, ठीक है। तो ये कौन से कल्ट से रिलेटेड है, निर्गुण से। एक और पॉइंट बता देती हूँ, लाल खून कब बहाते हैं हम, जब अपना कोई मेहनत करता है। तो लालदासी कल्ट जो है, लालदास जी ने किस चीज पे फोकस किया है, कर्मा के ऊपर, मेहनत करो। तो लालदासी कल्ट के जितने भी फॉलोअर्स है कभी भी भिक्षा वगैरह नहीं मानते हैं, मेहनत करके अपनी आजीविका चलाते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स है लालदासी कल्ट के बारे में जो आपको पता होने चाहिए। उसके बाद जब भी आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हो तो ऑप्शंस में जो जो चीजें आई होती हैं उनको पढ़ लिया करो, ऑप्शंस भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ऑप्शंस पे अगले पेपर में आपको क्वेश्चन मिल जा सकता है, जैसे निम्बार्क कल्ट। तो निम्बार्क कल्ट के पॉइंट्स बता देती हूँ क्योंकि ये मैं आजकल प्लस में पढ़ा रही हूँ तो मुझे ताजा ताजा बिल्कुल याद भी है। बारहवीं सेंचुरी, निम्बार्क में आपको नंबर चूज करना है निम्बार्क, तो बार से बारह नंबर चूज कर लो बच्चे, आपको निम्बार्क कल्ट आधा याद हो जाएगा। बारह नंबर चूज कर लो, बारहवीं सेंचुरी से रिलेटेड है। निम्बार्क आचार्य जी ने इसकी स्थापना की थी। इसके अंदर बारह में देखो डबल डिजिट है, दो अंक आ रहे हैं, तो इसमें भगवान की पूजा सगुण रूप में की जाती है, राधा कृष्ण की पेयर्ड रूप में, ठीक है, जोड़े के रूप में, युग्म रूप में पूजा की जाती है। ये बारह नंबर ये लगा लो कि मैजिकल नंबर है, पेयर्ड रूप में जो है इनकी पूजा की जाती है। इसकी मेन सीट, प्रधान पीठ कहाँ पे है, अजमेर के सलेमाबाद के अंदर है, जहां पे राधा जी का मंदिर है, राधा अष्टमी भी हम लोग मनाते हैं, ठीक है। तो निम्बार्क कल्ट के बारे में ये कुछ इंफॉर्मेशन थी।
वल्लभ कल्ट की मेन सीट आपको कहाँ मिलेगी? वल्लभ कल्ट की मेन सीट मिलेगी आपको नाथद्वारा में, श्रीनाथ जी की मूर्ति जहाँ पे लोकेटेड है। जब वल्लभाचार्य जी आए थे मेवाड़ के महाराणा राज सिंह जी के टाइम पीरियड में ये मूर्ति स्थापित की गई थी, जब औरंगजेब से बचते बचते जो है धर्म की रक्षा के लिए वल्लभाचार्य जी यूपी से कहाँ आ गए थे, राजस्थान के अंदर आ गए थे, ठीक है। तो ये वल्लभ जी के बारे में आप जान सकते हो। इनके बेटे हुए हैं विठलाचार्य जी, उन्होंने ऑर्गेनाइजेशन टाइप मतलब एक मंडली बनाई थी अपने संतों की, अष्टछाप मंडली उसका नाम है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स है, ऑप्शंस जो हैं आपको कहीं ना कहीं यूज आ सकते हैं, ठीक है, एग्जाम में। तो निष्कलंक देख के यहाँ पे परेशान नहीं होना, आपको सिर्फ ये सोचना था सगुण कौन सा है, निर्गुण कौन सा है, ठीक है। तो वल्लभ में श्रीनाथ जी की पूजा हो रही है, सगुण हो गया मूर्ति पूजा। निम्बार्क में राधा कृष्ण मूर्ति पूजा हो रही है, लाल दासी कल्ट में नहीं होती, निर्गुण पूजा करते हैं, ठीक है। तो ये चीज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये मैंने आजकल अभी चल ही रहा है ये टॉपिक, तो ये सारे क्वेश्चन ताजा ताजा ही करवाए हैं तो याद है मुझे। Propounder of Naga subsect in Dadu Panth, Dadu Panth के अंदर जो एक ब्रांच है नागा कल्ट, ठीक है, दादू पंथ की चार ब्रांचेज आपको मिलेंगी देखने के लिए, उत्तरादे, स्थानधारी, विरक्त और खाकी, और खाकी जिसको हम नागा भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखना है। इसके प्रोपाउंडर कौन है? सुंदर दास जी इसके प्रोपाउंडर हैं, ठीक है। तो सुंदर दास जी का अलग से डिटेल भी हमने पढ़ा है, तो नागा पंथ की स्थापना इन्होंने की थी, सुंदरदास जी ने, ठीक है। और एक चीज और है कि इनको जो है लिटरेचर से रिलेटेड कोई उपाधि, हाँ, सुंदरदास जी को जो है राजस्थान के शंकराचार्य भी कहा जाता है। तो ये भी एक पॉइंट है जो अगली बार एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, जो कि आपको याद रखना है, ठीक है। और गरीबदास जी, रज्जाब जी, ये सारे के सारे जो है दादू जी के क्या थे, शिष्य रहे हैं। मिस्कन दास जी, रज्जाब जी, ठीक है, तो ये सारे जो है इनके दादू पंथ के शिष्य रहे हैं, ये आपको याद रखने पॉइंट, ठीक है। माधोदास जी, सुंदरदास जी और जगन्नाथ जी, ये सारे उनके शिष्य रहे हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन करके आओ ना एग्जाम में, मैं ये कह रही हूँ, जिनको पढ़ने में एफर्ट्स भी बहुत कम लगते हैं, लोक देवता याद करने में तीन चार घंटे का काम है, संत याद करने में तीन तीन चार चार घंटे के काम है, ये कह रहा हूँ वहां से जो डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं उन पे फोकस करा करो एग्जाम में, जो क्वेश्चन आप सोल्व कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, ये एलिमिनेशन का एग्जाम है, तो आपको पता होना चाहिए कौन से क्वेश्चन करने हैं, कौन से क्वेश्चन नहीं करने हैं, ठीक है। तो ये बहुत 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 जरूरी है मेरे ख्याल से। तो राजस्थान में कहाँ मेहराब खान ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का विद्रोह किया था? तो सबको पता है एडवोकेट जयदयाल और रिसलदार मेहराब खान। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कोटा हो जाएगा, ठीक है। तो एडवोकेट जयदयाल भी याद रखना, अगली बार वो भी क्वेश्चन आ सकता है। कोटा में यहाँ पे कौन से ब्रिटिशर्स की हत्या हो गई थी? मेजर बर्टन, हमने किया था इसको निमोनिक से बच्चे याद करते हैं, कोट पे बटन लगे होते हैं या कोटा के बटन बहुत फेमस है। तो मेजर बर्टन की हत्या हुई थी।
ये पॉइंट आपको याद रखना है। साथ में डॉक्टर सैडलर काटम, कोटा काटम, डॉक्टर सैडलर काटम और उनके दोनों बेटों की भी इसमें हत्या हुई थी, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, तो बहुत आसान क्वेश्चन है ये, बहुत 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 आसान क्वेश्चन है, ठीक है। फिर पूछ रहे हैं सीकर पीसेंट्स मूवमेंट से रिलेटेड किसका रिलेशनशिप नहीं था? मास्टर चंद्रभान, नैनूराम शर्मा, रामनारायण चौधरी, हरि ब्रह्मचारी। तो नैनूराम शर्मा जी को जो रिलेशन है मैंने करवाया हुआ है, बूंदी से रिलेटेड है ये, ठीक है। तो बूंदी से रिलेटेड है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा डायरेक्ट डायरेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the political activist who sacrifice life for civil liberties. नागरिक स्वतंत्रताओं के लिए जिन्होंने जो है अपने प्राणों की आहुति दी वो कौन कौन से हैं? बाल मुकुंद बिस्सा जी, सागरमल गोपा, रमेश स्वामी, ज्वाला प्रसाद शर्मा। तो इसका आंसर आएगा, इसमें ज्वाला प्रसाद शर्मा जी शामिल नहीं है, आंसर आएगा ऑप्शन वन, टू एंड थ्री। सागरमल गोपा जी के बारे में तो सब जानते होंगे, जैसलमेर से रिलेटेड है। रमेश स्वामी, बाल मुकुंद बिस्सा, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर वन, टू एंड थ्री। तो पढ़े हुए हैं तो करो, नहीं तो फिर छोड़ो इनको, यही ऑप्शन होता है इन क्वेश्चंस का, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत आसान बेसिक क्वेश्चन है। कौन से फोक डांस के अंदर पूरिया को जो है मेन कैरेक्टर ऑफ डांस माना जाता है? तो मांडल, भवई, वलार और राई। तो ये तो जब थोड़ा सा डांसेस का बेसिक इन्फॉर्मेशन भी लोगे ना, ओवरव्यू भी पढ़ेंगे तब भी हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा राई, ठीक है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? राई इसका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, महिला नेता women leader who was put into jail by Bharatpur state for demanding registration of Bharatpur Prajamandal की रजिस्ट्रेशन, पंजीकरण की मांग करते हुए कौन सी महिला को भरतपुर राज्य द्वारा जेल में डाल दिया गया था? तो इसका आंसर विमला देवी है। जो ये राउंड वाले क्वेश्चंस है ना, इनके आंसर्स पे थोड़ा बहुत डाउट हो सकता है, ठीक है। तो जो मोस्ट प्रोबेबल आंसर्स मुझे मिले हैं वही लिए हैं मैंने, ठीक है। तो जो राउंड वाले आप लोग ध्यान रखना इन क्वेश्चंस पे, ठीक है। तो कोई भी ऑफेंड मत हो जाना, ठीक है। तो विमला देवी, तो अपनी तरफ से कोशिश करके मैंने आंसर्स यहाँ पे इधर सब नेट वगैरह से देख के ही बता रही हूँ मैं आपको, ठीक है। उसके बाद है in which of the following style of medieval literary work Rasraj जो है has been used as a subject of description. तो मतलब रसराज जो लिटरेचर रहा है उसका चित्रण आपको कौन से एरिया में, कौन से स्टाइल में आपको मिलेगा, पेंटिंग स्टाइल, ढूंढाड़, बूंदी, मेवाड़ या फिर मारवाड़। तो इसका तो आंसर है बूंदी, ठीक है। तो ये याद करने वाले ही फैक्ट्स हैं बच्चों, आप देखोगे तो सिंपल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। अब ये पांच छह क्वेश्चन ऐसे हैं जो हो सकता है मुश्किल हो ना आते हो, यहाँ से मुश्किल क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं, नैनूराम शर्मा तक तो कर लोगे। तो ये चार पांच क्वेश्चन जो एकदम से मुश्किल आ रहे हैं उनको छोड़ दो, नहीं आ रहे या दो दो ऑप्शन में डाउट हो रहे हैं तो ये भी कर सकते हो, थोड़ी देर में करेंगे। और दो दो ऑप्शंस में मैंने हमेशा बताया जो पहले आंसर माइंड में आता है वो आपका करेक्ट आंसर होता है, ठीक है।
चलिए अब ये क्वेश्चन आ गया सिंपलेस्ट क्वेश्चन। फाइनली कुछ मुश्किल क्वेश्चन के बाद आपको सिंपल क्वेश्चन मिल रहा है। Which of the following is not a string instrument, कौन सा तंत्र वाद्य नहीं है जिसमें तार नहीं लगे हुए? तो इसका तो डायरेक्ट डायरेक्ट आंसर है अलगोजा, ठीक है। कामायाचा में तार लगे होते हैं, रवाज में, जंतर में, ठीक है। अलगोजा जो है हमारा या, याद कर लो स्टेट इंस्ट्रूमेंट भी है, राज्य वाद्य यंत्र भी है, इस पे क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो ये मिक्सचर है, दो तीन इंस्ट्रूमेंट्स का मिलके बनता है, सारंगी का और उसका, ठीक है। हाँ, तो अलगोजा इसका आंसर हो जाएगा। इसकी डिटेल करा दूंगी मैं आपको, प्लस में तो हम कर, प्लस में अभी होएगा, कवर किया नहीं है, होगा अभी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन करवाया हुआ था, लेकिन प्लस में करवाया हुआ था कॉलेज लेक्चरर वाले स्टूडेंट्स को, ठीक है। उसके बाद रणमल छंद के रचनाकार कौन है? तो बहुत आसान क्वेश्चन है, श्रीधर व्यास जी। तो लिटरेचर बहुत फेमस लिटरेचर, आप लोग भी अगर सारे लिटरेचर नहीं हो रहे तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में जो जो लिटरेचर आए हुए हैं ना, एटलीस्ट वो करके चले जाओ। तो रणमल छंद के राइटर कौन है? श्रीधर व्यास जी हैं, ठीक है। अब ये क्वेश्चन हजार बार मैंने जब भी करवाए हैं, आर्ट एंड कल्चर पढ़ाया, प्लस पे बहुत बार बताया, फिर भी बच्चे गलत करके आए। डिंगल क्या है? मैंने हमेशा बताया है ये एक स्टाइल है, राइटिंग स्टाइल। स्टाइल मतलब शैली शब्द आना चाहिए, तो इसका तो डायरेक्ट आंसर था स्टाइल ऑफ पोएट्री। बहुत बार करवाया है। डिंगल जो है पश्चिमी राजस्थान में स्टाइल है, पूर्वी राजस्थान में पिंगल है। अगली बार क्वेश्चन पिंगल पे भी पूछ सकते हैं, ठीक है। डिंगल और पिंगल क्या? तो डिंगल पश्चिमी राजस्थान में राइटिंग स्टाइल है और पिंगल जो है पूर्वी राजस्थान में लिखने की शैली, काव्य की शैली, ठीक है। तो ये है स्टाइल ऑफ पोएट्री, आपको स्टाइल वर्ड याद रखना है इसमें, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग। ये क्वेश्चन आसान था, इतना मुश्किल नहीं था करने वाला। बागड़ी वैसे हम सबको पता है बागड़, बांसवाड़ा और डूंगरपुर वाले रीजन में मिलती है, लेकिन वो तो ऑप्शन ही नहीं है। तो आप अगला ऑप्शन देखो, जगरोती का मुझे ऐसे याद आया, मैंने याद करवाया था बच्चों को, जगरोती में डबल ओ की मात्रा है, इसके जिले में भी डबल ओ की मात्रा है करौली। तो मेरे को ये पॉइंट हिट किया जब मैं क्वेश्चन सॉल्व करी थी। तो बी का थर्ड देखा तो ऑप्शन देखा जब मैंने, तो निकल रहा है आंसर नहीं, फिर हमें दो में डाउट हो रहा है। अच्छा, जब हम बी का थर्ड कर पा रहे हैं तो दो में डाउट, इसका मतलब एक और आंसर हमें पता होना चाहिए, ठीक है। तो दो ऑप्शंस तो निकल गए ना एटलीस्ट, एक एक फैक्ट पता होने से, ठीक है। गोड़वाड़ी सबको पता है, गोड़वाड़ रीजन कहाँ पे है? सिरोही, लूनी नदी वाला, जालोर, पाली, सिरोही, तो ये तो डायरेक्ट है। डी का फोर देख लो, डी का फोर इसमें दिया हुआ है, आंसर आ गया। अगर आपको दो भी आते हैं तब भी आंसर करके आ सकते हो, तो इन क्वेश्चंस को देख के घबरा मत जाया करो, ठीक है। धावड़ी जो है वो हमारी हो जाएगी इसकी उदयपुर की, तो बागड़ी जो है हनुमानगढ़ में भी बोली जाती है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद करना है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। हरियाणा टच है ना, तो उस साइड भी हरियाणवी बोल, बागड़ी बोली जाती है, ठीक है। तो ये वहां से वो वाला बागड़ी की ये बात कर रहे हैं। औरंगजेब द्वारा निर्मित बुलंद दरवाजा जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है? तो इसका आंसर आएगा गागरोन किला। तो आर्ट एंड कल्चर पढ़ा है तो ये आता होगा, ठीक है, सी आंसर होगा।
तो डायरेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सबसे पुराना मंदिर कौन सा है, तो ये तो टेम्पल्स पढ़ के जाओगे तभी पता चलेगा, ठीक है। बाकी इसका आंसर है हर्षद माता टेम्पल आभानेरी का। अब आप क्या कर सकते हो, अब इन मंदिरों के बारे में थोड़ी थोड़ी इंफॉर्मेशन पढ़ सकते हो RAS के लिए, एक्सप्लेनेशन के लिए, ठीक है। तो ये हमारा आज का वीडियो था, इसका सेकेंड पार्ट मैं बनाऊंगी, फिफ्टी फर्स्ट से हंड्रेड क्वेश्चन वहां पे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा जरूर। RAS के लिए बहुत जल्दी बहुत अच्छे वीडियो आएंगे। मेरी कोशिश है मैं साइंस का English&HindiMedium का एक क्रैश कोर्स आप लोगों के लिए शुरू कर दूं, तो जुड़े रहिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिएगा, अपने कॉमेंट्स देना ना भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक सबको मेरी तरफ से घनी घनी राम राम।